आज के हमारे इस video का topic difference between wire and cable, मतलब कि wire और cable में क्या अंतर होता है। दोस्तों इस टॉपिक के ऊपर मैंने ऑलरेडी कुछ दिनों पहले ही एक video बनाया था, लेकिन इस wire और cable के डिफरेंस के ऊपर कई लोगों के मन में कई सारे क्वेश्चन आ गए थे। उनमें सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन यह था, आखिर जो हमारी cable होती है वो cable हम इस सिंगल wire को बोलते हैं या नहीं बोलते हैं। तो दोस्तों आखिर इन सभी क्वेश्चन का सही जवाब क्या है और साथ साथ आपको interview के अंदर wire और cable के बीच में डिफरेंस किस तरीके से बताना है वो भी इस video के अंदर हम जान लेंगे। तो video को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों लास्ट video की तरह मैं इस video के अंदर भी आपको सबसे पहले क्लियर कर देता हूं कि आखिर wire और cable में क्या अंतर होता है। तो दोस्तों wire उन सभी कंडक्टर को कहा जाता है जिसके ऊपर हमारा कोई भी इंसुलेशन नहीं लगा होता, लेकिन मैं आज आपको इस जवाब का प्रूफ भी देने वाला हूं ताकि आप कभी interview देने जाए तो आप उस समय गलत जवाब ना दे। तो दोस्तों अगर हम सही आंसर की बात करें तो wire उन सभी कंडक्टर को कहा जाएगा जिसके ऊपर कोई भी इंसुलेशन नहीं है। जैसे कि अभी आप इस कॉपर कंडक्टर को देख रहे हो तो इसके ऊपर कोई भी इंसुलेशन नहीं है तो ये हमारा wire कहलाएगा। इसी तरह दोस्तों आपको एक और ये सेकंड चीज दिख रही है तो ये भी हमारा wire ही कहलाएगा, चाहे ये हमारे कई सारे पतले पतले कंडक्टर से मिलकर बनाओ, लेकिन ये हमारा wire कहलाएगा। क्यों कहलाएगा? क्योंकि इसके ऊपर कोई भी इंसुलेशन नहीं है। इसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट तीसरी चीज यह आती है, इसको हम बोलेंगे cable. अब यहाँ पे कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि हम आम भाषा के अंदर इसको wire बोलते हैं, हम बोलते हैं कि हमारे wire लेके आओ तो हम इसको wire बोलते हैं, लेकिन दोस्तों असलियत में इसका नाम जो होगा वो cable होगा। क्यों होगा? क्योंकि इसमें जो कंडक्टर है इस कंडक्टर के ऊपर इंसुलेशन चढ़ा हुआ है। और इसी तरह अगर आप इस फोर्थ को भी देखोगे तो इसको भी हम cable बोलेंगे, लेकिन इस cable और इस cable में क्या अंतर होगा तो इसको हम बोलेंगे सिंगल कोर की cable और इसको बोलेंगे हम टू कोर की cable. तो दोस्तों अभी तक तो मैंने आपको इसका आंसर लास्ट video की तरह ही बताया है, लेकिन इस video के अंदर मैं आपको प्रूफ भी देने वाला हूं ताकि आप interview में गलत आंसर ना दो। तो दोस्तों अगर आप इस बुक को देखते हो तो ये जो बुक है ये हमारी बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की बुक है। इस बुक के अंदर हमारा एक चैप्टर है वायर्स एंड cable को लेके, और इस wire and cable के चैप्टर में ही एक प्रश्न पूछा गया है जिसके अंदर इस प्रश्न का उत्तर भी दिया गया है। तो प्रश्न हमारा इस तरीके से, इंसुलेटिंग wire तथा cable में क्या अंतर होता है, मतलब wire और cable में क्या अंतर होता है। और यहाँ पे इसके जवाब में लिखा हुआ है cable और wire दोनों ही करंट को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने का ही काम करते हैं। तो यह चीज तो हमें भी पता है, wire और cable एक ही काम करेंगे हमारे करंट को ले जाने का, लेकिन आगे इसका सही अंतर बता रखा है जो कि है wire आमतौर पर नंगी तारों को कहा जाता है, जैसे कि होता है हमारा अर्थ wire. आपने देखा अर्थ wire को हमको इंसुलेशन नहीं देते तो उसे बोला जाता है अर्थ wire. इसके बाद में लिखा हुआ है ओवरहेड लाइन में प्रयोग होने वाली तारें आदि, मतलब कि हमारी जो हाई ट्रांसमिशन लाइन होती है उसमें जो हमारे कंडक्टर का इस्तेमाल लिया जाता है वो भी हमारा तार ही कहलाता है। क्यों कहलाता है? क्योंकि उस पर कोई भी इंसुलेशन नहीं होता है, वो हमारी नंगी तार है। तो इसका मतलब यही है कि ऐसा जो भी कंडक्टर जिसके ऊपर कोई भी इंसुलेशन नहीं है वो हमारा wire ही कहलाता है। और इसके आगे लिखा हुआ है शेष सभी इंसुलेटेड तारें cable कहलाती हैं, मतलब कि जिस भी तार को इस तरीके से इंसुलेशन कर दिया जाएगा वो हमारा क्या कहलाएगा, वो हमारी cable कहलाएगी। और यहाँ पे उदाहरण भी दे रखा है 1.5 पॉइंट mm स्क्वायर की पीवीसी cable जो कि आपको सामने भी दिख रही है। तो दोस्तों उम्मीद है कि आज की इस video के माध्यम से आपके wire और cable से जुड़े सभी डाउट या फिर आपके जो भी क्वेश्चन है वो क्लियर हो गए होंगे। आपको यह video कैसा लगा इस video को लाइक करके जरूर बताएं। अगर आपको कोई भी सवाल इस video के प्रति या फिर इलेक्ट्रिकल जुड़ा तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। electrical video अगर आप हिंदी में देखना पसंद करते हैं आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।